दोस्तों जय हिंद, स्वागत करता हूं इस नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत इंपॉर्टेंट भी होने वाला है, क्योंकि एक बंदे ने मुझसे पूछा, एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा और पूछा यह कि अगर हमारी मतलब मैं आर्मी में चला जाता हूं और हमारी शादी हो जाती है तो क्या WIFE मतलब ARMY QUARTER ke liye WIFE की, की क्या डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। मतलब अगर मैं ARMY QUARTER चाहिए अंदर कैंपस के अंदर तो कौन सी DOCUMENTS हमें रिक्वायरमेंट होगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और आप देख रहे हैं AMAR K VLOGS। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जब आप आर्मी में ज्वाइन करते हो तो उस समय आपकी उम्र कम रहती है, सत्रह अठारह साल में आप ज्वाइन हो जाते हो और अभी तो टीओडी लागू हो गया तो सत्रह साल साढ़े सत्रह साल में बंदे ज्वाइन हो जाते हैं। तो उसके बाद जब आप सर्विस करते रहते हो तो उस समय आपकी शादी नहीं हो रही रहती है, तो उस समय आपको क्वार्टर नहीं अलॉट किया जाता है, क्योंकि फैमिली क्वार्टर फैमिली को अलॉट किया जाता है। लेकिन जब आपकी शादी हो जाती है तब हमें फैमिली क्वार्टर कैसे मिलेगा? तो एक्चुअल में उसका प्रोसेस होता है। प्रोसेस यह है कि जब हमें फैमिली क्वार्टर चाहिए तो क्वार्टर अंदर में खाली होना चाहिए, कैंपस के अंदर में खाली होना चाहिए। अगर खाली है तभी आप लोगों को अलॉट किया जाएगा, आपका नंबर आएगा, उसके बाद आप लोगों को क्वार्टर मिल जाएगा। लेकिन अगर खाली नहीं है तो आप लोगों को नहीं मिलने वाला, आप लोगों को बाहर लेना पड़ेगा। अब बात करते हैं जब हमारी WIFE हो जाती है तो ARMY QUARTER हमें चाहिए तो उसके लिए कौन-कौन से DOCUMENTS चाहिए। बात यहाँ पर ये बंदे पूछ रहे हैं कि कौन-कौन से DOCUMENTS हमें रिक्वायरमेंट होंगे। तो मैं बताना चाहूँगा कि आप लोगों को ज़्यादा DOCUMENTS कुछ भी नहीं चाहिए, बस एक सिंपल आपका मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए। आपकी जो शादी हुई है उस डेट का मैरिज सर्टिफिकेट आप लोगों को चाहिए। उससे आपको ARMY QUARTER में प्रॉब्लम, उससे आपको ARMY QUARTER लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, बिल्कुल भी नहीं होगी। अगर मैरिज सर्टिफिकेट आप लोगों को बनने में थोड़ी बहुत लेट हो भी जाती है फिर भी आप लोगों को मैरिज सर्टिफिकेट बनने के बाद ही मिलेगी, ऐसे आपको मिलने वाली नहीं है। क्योंकि यहाँ पर नियम कानून बहुत ज़्यादा हो जाता है। आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हो, आप संविधान में हो, वो तो नियम फॉलो करना ही पड़ेगा आप लोगों को। लेकिन यहाँ पर आप आर्मी में ज्वाइन होते हो तो आर्मी के नियम भी आप लोगों को फॉलो करने पड़ेंगे। और बात यहाँ आती है कि अगर 25 साल हो गए तभी ARMY QUARTER के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, ऐसे नहीं कर सकते हो। अगर 25 साल से नीचे हो आप तो आप ARMY QUARTER नहीं ले सकते हो। आप बाहर कहीं सिविल में, कैंप एरिया के बाहर आप सिविल में ले सकते हो अपने पैसे से क्वार्टर, और उस वो पैसे आप लोगों को मिल जाने वाले हैं। तो ऐसा नहीं है कि जब आप बाहर में कहीं लोगे क्वार्टर तो उसके आपको पैसे नहीं मिलेंगे, उसके भी पैसे आप लोगों को मिल जाने वाले हैं। लेकिन अगर आप army quarter properly army quarter लेना चाहते हो, वो भी अंदर में, तो उसके लिए शादी करनी होगी। और शादी 25 साल में जब आप कर लेते हो तो आपको ARMY QUARTER मिल जाने वाले हैं। I think that कि मैरिज सर्टिफिकेट यहाँ पर सबसे अच्छा ऑप्शन, अगर मैरिज सर्टिफिकेट आप बनवा लेते हो तो आपको ARMY QUARTER लेने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। Okay, so I think that आप लोगों को फुल क्लियर हो गया होगा। और कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देने वाला हूँ। ओके, सो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। Okay, so thank you so much, bye bye.